आज के इस वीडियो में मैं आपको photo और signature के साथ नया pen card apply करने का complete process दिखाने वाला हूँ इसके लिए आपको कहीं भी कोई भी document send करने के ज़रूर नहीं है digital pen card आपकी email id पर और physical pen card by post आपके address पर आ जाएगा और इसमें आपका खर्चा आएगा 106 rupees only तो चैलिए शुरू करते हैं document send किये अपनी पसंद का photo और signature वाला pen card बनवाने के लिए आपको इस page पर आना होगा इसका link आपको description में मिल जाएगा इसमें आप चूज करेंगे application type new pen Indian citizen category में आप चूज करेंगे individual निचे आप टाइटल में चूज कर लेंगे शुरी शुरी मती कुमारी इसके बाद यहाँ पर अपना last name डालेंगे अगर कोई first name middle name है तो यहाँ पर डालेंगे इसके बाद यहाँ पर date of birth डालेंगे जो के आप इस calendar से चूज कर सकते हैं इसके बाद आपको यहाँ पर एक email id और एक mobile number डालना है terms को accept करेंगे capture fill करेंगे और submit एक token generate हो जाएगा token आप copy करके रख लीजिए इसके बाद continue with pen application form पर click करेंगे आपके सामने ये page open हो जाएगा इसमें आप second option चूज करेंगे submit scan images throw e sign अगर आप पहला वाला option चूज तो इसमें आधार card पर जो photo है वही आपके pen card पर आएगा और signature नहीं आएंगे तो आप second option चूज करेंगे इसमें आप अपनी पसंद का photo upload कर सकते हैं और signature भी जो आप upload करेंगे वही pen card पर आएंगे लेकिन इसके लिए आपके आधार card के साथ mobile number link होना चाहिए अगर आपके आधार card के साथ mobile number link नहीं है तब आप ये third option चूज करेंगे forward application documents physically इसमें आप लास्ट में एक application प्रिंट करेंगे उसके साथ documents लगाकर by post send करेंगे लेकिन हमारे आधार card के साथ mobile number link है तो हमें कहीं भी कोई भी document send करनी के ज़रूरत नहीं है हम ये second option चूज करेंगे इसके बा card पर लिखा हुआ है इसके बाद निचे scroll करेंगे यहाँ पर आपको gender choose कर लेना है निचे scroll करेंगे कि आप किसी और नाम से जाने जाते हैं अगर हां तो yes करेंगे वरना no रखेंगे इसके बाद निचे यहाँ पर आपको अपना father name डालना है और अगर आप चाहें तो mother name भी डाल सकते हैं निचे हाँ पर आप चूस करेंगे pen card पर आपको mother name चाहिए या father name चाहिए इसके बाद next इसके बाद आपके सामने ये page आ जाएगा इसमें आप source of income चूस करेंगे अगर आपकी कोई income नहीं है तो आप no income चूस करेंगे अगर आपको salary मिलती है तो आप salary चूस कर ना होगा address for communication आप अपने pen card के लिए communication address क्या रखना चाहते हैं इसमें आप residence चूस कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो office भी चूस कर सकते हैं इसमें आपको अपना residence address फिल कर देना है इसमें आप country चूस कर लेंगे इंडिया और यहाँ पर अपना state चूस कर लेंगे इसमें यहाँ पर pin code डालेंगे इसी तरह से नीचे आपको अपना office address भी फिल कर देना है अगर आप चाहें लेकिन अगर आपको कोई office address नहीं है तो आप इसको blank भी छोड़ सकते हैं नीचे आपको यहाँ पर country code चूस कर लेंगे इसमें आप टाइप करेंगे इंडिया आपका mobile इसमें आप चूस कर लेंगे अपना state इसके बाद यहाँ पर आप चूस कर लेंगे अपना city इस तरह से आपके सामने details आ जाएगी अगर आपकी तहसील का नाम A से M की बीच में है तो आप पहला option चूस करेंगे अगर आपकी तहसील का नाम N से Z की बीच में है तो आप second option ये फिर आप यहां से भी चूज़ कर सकते हैं इसके बाद next इसमें आपको id proof, address proof और DOB proof चूज़ करना होगा तो तीनों में हम यहां पर आधार card चूज़ कर लेंगे और DOB proof में भी हम आधार card ही चूज़ कर लेंगे इसके बाद निचे declaration देना होगा इसमें आपका name चाहिए क्या dimension होनी चाहिए वो बताया गया है जैसे कि आपका photo 3.5 by 2.5 cm का होना चाहिए यानि उसकी height 3.5 और उसकी width 2.5 होनी चाहिए और उसका maximum size 50 kb तक चल जाएगा और ये 200 dpi में होना चाहिए इसी तरह से signature है ये भी 200 dpi में होना चाहिए और इसका size 2 by 4.5 cm होना यानि 2 cm की height और 4.5 cm की width होनी चाहिए और maximum size 50 kb चल जाएगा जबकि आप जो documents देंगे ID address और DOV proof के लिए उनका maximum size 300 kb तक होना चाहिए और उनका format PDF होना चाहिए यहाँ पर मैं photo choose करूँगा और upload करूँगा photo upload हो चुका है इसके बाद यहाँ पर signature select करेंगे जैसी कि आप दे आधार card upload करना है तो आधार card choose करेंगे और upload पर click करेंगे अगर आप चाहें तो कोई और document भी upload कर सकते हैं add document पर click करेंगे और upload करेंगे लेकिन हमें सिर्फ आधार card upload करना था इसके बाद submit पर click करेंगे इसके बाद आपके सामने page आजाएगा इसमें आप अपने आधार card के first 8 digits डालेंगे इसके बाद नीचे scroll कर दे जाएए और अपनी application को check कर लीजिए आपके सामने complete application आजाएगी इसके बाद आप proceed पर click करेंगे अब आपको payment करना होगा इसमें हम choose करेंगे third option online payment through bill desk 106 रुपीज का payment करना होगा नीचे scroll करेंगे terms को accept करेंगे और proceed to payment पर click करेंगे आपको redirect कर दिये जाएगा payment gateway पर जहां आप अपने credit card, debit card, internet banking, wallet या UPI के through payment कर सकते हैं जैसे कि अगर आपको QR code के through payment करना है तो आप QR code पर click करेंगे और इसमें आप choose कर लेंगे UPI make payment पर click करेंगे आपके सामने QR code आजाएगा इस पर आप click करेंगे आपको किसी भी UPI application जैसे कि phone पे, google पे, bheem या किसी भी UPI application में इस QR code को scan करना है और उसके बाद अपना UPI pin डाल कर payment कर देना है तो आपका payment successful हो जाएगा और आपको redirect कर दिये जाएगा इस page पर यहाँ आपको wait करना होगा यहाँ पर ना तो आपको refresh करना है और ना ही browser को close करना है इसी तरह से आप अपन authenticate पर click करेंगे क्योंकि हमें कोई भी document कहीं पर send नहीं करना है तो हमें online e-sign करना होगा इसके लिए OTP authentication पर click करेंगे आपके registered mobile number पर एक OTP send के जाएगा वो OTP आप यहाँ डालेंगे इसके बाद submit पर click करेंगे इसके बाद आपको continue with e-sign पर click करना है इसमें आपको अपना अधार का number डालना है terms को accept करेंगे और send OTP पर click करेंगे आपके registered mobile number पर एक OTP send के जाएगा OTP डालकर verify OTP पर click करेंगे तो आपकी application e-sign भी हो जाएगी आपकी application successfully submit हो जाएगी और आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी physical document कहीं भी send करने की जरूरत नहीं है और यह आपकी application है इसको आप अपने reference के लिए download करके रख सकते हैं इसका password आपकी date of birth है आप date of birth डालेंगे OTP पर click करेंगे आपकी application open हो जाएगी और जो भी details आपने fill की हैं वो सब आप अपनी application में देख सकते हैं और इसमें आपका photo और signature भी आपको देखने को मिल जाएगा तो इसको आप यह hand कर दिया जाएगा एक हफते के अंदर अंदर आपको इस तरह से email मिल जाएगा इसमें PDF में आपका digital pen card होता है आप इस पर click करेंगे इसमें आपको अपने date of birth डालनी होगी open करने के लिए क्योंकि यह logged होता है इस तरह से आपको digital pen card मिल जाएगा इसमें आपका photo और आपका signature भी होगा आपको अलग से इस पर signature करने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी और 15 दिन के अंदर अंदर by post यह आपके address पर भी आ जाएगा अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो like करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई confusion है या आपको कोई problem आ रही है तो आपने चे comment करके पूर सकते हैं